28 जनवरी और 4 फरवरी को होगी सीजीएल की परीक्षा। झारखंड में जेएसएससी यानी झारखंड कर्मचारी चयन आयोग के सचिवालय सहायक सीजीएल की परीक्षा 28 जनवरी और 4 फरवरी को होगी। इस संबंध में झारखंड कर्मचारी चयन आयोग की ओर से पत्र जारी किया गया है। बता दें कि यह एग्जाम तीन पालियों में होगी। पहले यह परीक्षा 16 और 17 दिसंबर को होनी थी, लेकिन किसी कारणवश इसे स्थगित कर दिया गया था। बता दें कि ग्रेजुएट लेवल भर्ती परीक्षा में शामिल होने वाले अभ्यर्थी काफ़ी समय से परीक्षा के तारीखों का इंतजार कर रहे थे। जिन अभ्यर्थियों ने इस परीक्षा के लिए आवेदन किया है, वे झारखंड कर्मचारी चयन आयोग की आधिकारिक website J S S C dot N I C पर, जी हाँ, N I C dot I N पर जाकर डिटेल्स देख सकते हैं। बता दें कि पिछले दिनों झारखंड कर्मचारी चयन आयोग ने तमाम पदों पर भर्तियां निकाली थीं। ये भर्तियां सचिवालय में होनी है, जिसके लिए आवेदन प्रक्रिया 20 जून से 3 अगस्त 2023 तक चली थी। जेएमएम ने की गांडे विधानसभा सीट पर छह माह में उपचुनाव कराने की मांग। जेएमएम ने गांडे विधानसभा सीट पर छह महीने में उपचुनाव कराने की मांग की है। बता दें कि शुक्रवार को झारखंड मुक्ति मोर्चा का प्रतिनिधिमंडल मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी झारखंड के कार्यालय पहुंचे। गौरतलब है कि 31 दिसंबर 2023 को गांडे सीट से झामुमो विधायक सरफराज अहमद ने इस्तीफा दे दिया था। उन्होंने कहा था कि पार्टी और राज्य हित में उन्होंने इस्तीफा दिया है। सर्वोच्च न्यायालय में प्रमोद लक्ष्मण गुडाधे बनाम केंद्रीय निर्वाचन आयोग एवं अन्य, जी हां, एवं अन्य का हवाला देकर झारखंड मुक्ति मोर्चा ने गांडे विधानसभा सीट पर उपचुनाव कराने की मांग की है। प्रतिनिधिमंडल में झामुमो के केंद्रीय महासचिव सुप्रियो भट्टाचार्य, प्रवक्ता विनोद पांडे, विधायक नलिन सोरेन और भूषण तिर्की शामिल हैं। एम एस धोनी ने 15 करोड़ की कथित धोखाधड़ी को लेकर पूर्व बिजनेस पार्टनर्स पर दायर कराया मुकदमा। पूर्व भारतीय क्रिकेटर कप्तान महेंद्र सिंह धोनी ने एक स्पोर्ट्स फर्म में अपने पूर्व बिजनेस पार्टनर्स के खिलाफ कथित तौर पर 15 करोड़ रुपए की धोखाधड़ी करने के लिए आपराधिक शिकायत दर्ज कराई है। Arka sports and management limited के मिहिर दिवाकर और सौम्या विश्वास के खिलाफ 2017 के बिजनेस डील के सिलसिले में झारखंड की राजधानी रांची कोर्ट में ये शिकायत दर्ज की गई है। मिहिर दिवाकर ने कथित तौर पर एम एस धोनी के नाम पर दुनिया भर में क्रिकेट अकादमियां खोलने के लिए 2017 में क्रिकेटर के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किए थे। मीडिया की खबरों को माने, लेकिन शिकायत के अनुसार वो कथित तौर पर समझौते में उल्लेखित शर्तों पर कायम नहीं रहा।
गणतंत्र दिवस के मौके पर राजपथ पर दिखेगा इस बार झारखंड का जलवा। इस बार झारखंड का जलवा गणतंत्र दिवस के मौके जी हाँ मौके पर राजपथ पर दिखाई देगा। बता दें कि झारखंड समेत 16 राज्यों व केंद्र शासित प्रदेशों की झांकियों का चयन हुआ है। 26 जनवरी 2024 यानी गणतंत्र दिवस पर होने वाले राष्ट्रीय कार्यक्रम के लिए झारखंड ने अपनी तैयारी पूरी कर ली है। खबरों को माने तो झारखंड की झांकी के प्रारूप को चयन प्रक्रिया में पदाधिकारियों द्वारा सराहा गया। नई दिल्ली में 19 जनवरी 2023 तक सभी चयनित राज्यों की झांकी को तैयार कर लेना है और पूरे परिधान के साथ 23 जनवरी 2024 को इनका रिहर्सल भी करा लिया जाना है। बता दें कि 2023 के दिल्ली गणतंत्र दिवस परेड के अवसर पर देवघर की झांकी प्रदर्शित की गई थी। दरअसल केंद्र सरकार ने देश के सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों से झांकियों का प्रारूप मांगा था। झारखंड में 8 जनवरी से पड़ेगी कड़ाके की ठंड। झारखंड में मौसम विभाग ने बताया है कि लगभग पूरे झारखंड में 8 जनवरी तक धुंध देखने को मिलेगा। लगभग पूरे झारखंड में कोहरे का असर होगा। ऐसे में गाड़ी चलाते समय सावधानी बरतने की ज़रूरत है। बता दें कि कोहरे के कारण से विजिबिलिटी स्पष्ट नहीं होती, जिसके कारण सड़क दुर्घटना की संभावना बनी रहती है। इसे देखते हुए मौसम विभाग ने येलो अलर्ट जारी किया है। धुंध के कारण ही न्यूनतम तापमान में अभी कोई बड़े बदलाव की संभावना नहीं है। हालाँकि आसमान साफ होते ही ठंड अपना असली रूप में आ जाएगा। मौसम विभाग की माने तो झारखंड के कई जिलों में आज बारिश हो सकती है। मौसम के पूर्वानुमान के अनुसार गढ़वा, पलामू, चतरा, लातेहार, लोहरदगा, गुमला, खूंटी और रांची के कई इलाकों में आसमान में बादल छाए रहेंगे। गर्जन और वज्रपात के साथ हल्की बारिश की भी संभावना है। इन जिलों में विभाग ने येलो अलर्ट जारी किया है। झारखंड हाईकोर्ट ने कहा, बच्ची का लगातार पीछा करना, घूरना या जबरन बात करना भी यौन अपराध। झारखंड उच्च न्यायालय ने कहा है कि किसी बच्ची का लगातार या बार बार पीछा करना, घूरना या जबरन संपर्क करने की कोशिश करना भी यौन उत्पीड़न की श्रेणी में आने वाला अपराध है। ऐसा मामला पॉक्सो यानी protection of child from sexual offence act 2012 की धारा ग्यारह चार के तहत संज्ञेय है। उच्च न्यायालय ने चतरा जिले की एक स्कूली छात्रा के यौन उत्पीड़न के आरोपी शिक्षक की जमानत अर्जी खारिज करते हुए यह महत्वपूर्ण आदेश दिया है। आरोपी शिक्षक पर यह आरोप है कि वे स्कूल में पढ़ने वाली छात्रा से छेड़खानी करता था। पीड़िता ने स्कूल के प्रिंसिपल से इसकी शिकायत की तो शिक्षक को स्कूल से हटा दिया गया। इसके बाद भी वह छात्रा का पीछा करता था। वह उससे मिलने और जबरन बात करने का भी प्रयास करता था।
इस मामले में, जी हाँ, इस मामले में केस दर्ज होने के बाद निचली अदालत में आरोपी शिक्षक के खिलाफ चार्ज फ्रेम किए जाने को हाईकोर्ट में चुनौती दी गई थी। झारखंड में 25 से 30 वर्ष वाले हो रहे सबसे ज़्यादा डिप्रेशन के शिकार। झारखंड में काफ़ी संख्या में युवा डिप्रेशन के शिकार हो रहे हैं। इस तरह के मामले सबसे अधिक 25 वर्ष से 35 वर्ष के युवाओं में देखने को मिल रहा है। बता दें कि ट्रीटमेंट कराने के लिए डिप्रेशन के शिकार युवाओं के सीआईपी रिनपास और अलग अलग प्राइवेट क्लिनिकलों में आने पर इसका खुलासा हुआ है। इसका मुख्य कारण इनकम कमी, काम का बोझ, पारिवारिक परेशानियों समेत अन्य कारण माने जा रहे हैं। बता दें कि कामकाजी युवा सबसे ज़्यादा बीमार हो रहे हैं। मीडिया की खबरों को माने तो मनोरोगों का इलाज कराने आने वालों में भी डिप्रेशन पाया जा रहा है। सीआईपी में हर दिन लगभग 60 नए मरीज इलाज कराने आ रहे हैं। इसमें 40 से 45 में डिप्रेशन के भी मामले पकड़ में आ रहे हैं। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का पूरा शेड्यूल हुआ जारी। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का नौवां संस्करण जून 2024 में यूएसए और वेस्ट इंडीज की मेज़बानी में होना है। इस टूर्नामेंट का अब पूरा शेड्यूल जारी हो गया है। इस टूर्नामेंट की शुरुआत एक जून से होगी। पहला मुकाबला यूएसए और कनाडा के बीच खेला जाएगा, जबकि टीम इंडिया 5 जून से अपना अभियान शुरू करेगी। इस टूर्नामेंट की ग्रुप डिटेल पहले ही सामने आ गई थी, जिसमें 20 टीमों को पाँच पाँच के चार ग्रुप में बांटा गया है और भारत और पाकिस्तान की टीमें एक ही ग्रुप में हैं। भारत और पाकिस्तान का मुकाबला हमेशा आईसीसी इवेंट का सबसे चर्चित मैच होता है। दोनों टीमों के बीच अब महामुकाबला 9 जून को न्यूयॉर्क सिटी में खेला जाएगा। यह इस साल की सबसे बड़ी भिड़ंत क्रिकेट फील्ड पर हो सकती है। इसके अलावा बता दें कि टीम इंडिया को कुल चार ग्रुप मैच खेलने हैं, जिसमें उसका सामना पाकिस्तान, आयरलैंड, यूएसए और कनाडा से होगा। इस टूर्नामेंट के फॉर्मेट की बात करें तो ग्रुप स्टेज में सभी टीमें चार चार मुकाबले खेलेंगी। इसके बाद हर ग्रुप की टॉप टू टीमें क्वार्टर फाइनल पर पहुंचेंगी। सुपर आठ के इस नॉकआउट स्टेज के बाद चार टीमें सेमीफाइनल में जगह बनाएँगी। फिर सेमीफाइनल की दो विजेता टीमों का फाइनल में आमना सामना होगा। बता दें कि इस टूर्नामेंट में कुल पचपन महामुकाबले खेले जाएँगे। एक से 18 जून तक ग्रुप स्टेज में 40 मैच होंगे। देश में कोरोना का कहर 24 घंटे में 12 लोगों की मौत। कोरोना का खतरा लगातार बढ़ता ही जा रहा है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने शुक्रवार को इसकी जानकारी दी कि भारत में पिछले 24 घंटों में एक दिन में सात सौ इकसठ नए कोविड 19 मामले सामने आए हैं, बल्कि 12 लोगों की मौतें भी हो गई हैं।
मंत्रालय के सुबह आठ बजे अपडेट किए गए आंकड़ों को माने तो एक्टिव कोरोना के मामले पिछले दिन के 4,423 से घटकर 4,334 हो गया। स्वास्थ्य मंत्री के अनुसार 12 मौतों में से केरल में पाँच, कर्नाटक में चार, महाराष्ट्र में दो और उत्तर प्रदेश में एक मौत हुई, जिससे मरने वालों की संख्या पाँच लाख तैंतीस हज़ार तीन सौ पचासी हो गई है। मंत्रालय ने कहा है कि पिछले 24 घंटों में 838 लोग कोविड 19 से रिकवर हुए हैं, जिससे ठीक होने वालों की कुल संख्या चार दशमलव चार चार करोड़ हो गई। मंत्रालय के अनुसार राष्ट्रीय रिकवरी दर अंठानबे दशमलव आठ एक प्रतिशत है, जबकि मृत्यु दर एक दशमलव एक आठ प्रतिशत आंकी गई है। जनवरी 2020 में देश में कोविड 19 के प्रकोप के बाद से अब तक भारत में चार दशमलव, जी हाँ, चार दशमलव पाँच शून्य करोड़ मामले दर्ज किए गए हैं। रेलवे में निकली दसवीं बारहवीं पास के लिए बम्पर भर्तियां। नया वर्ष शुरू होते ही दसवीं और बारहवीं पास युवाओं को सरकारी नौकरी पाने का सुनहरा मौका है। रेलवे भर्ती बोर्ड ने 2250 पदों पर भर्ती निकाली है। आरपीएफ में 2000 कांस्टेबल और 250 सब इंस्पेक्टर के पद भरे जाएंगे। इच्छुक उम्मीदवार R P F dot Indian railways dot G O V dot I N पर लॉगिन करके ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। 2 जनवरी को रेलवे ने भर्ती का नोटिफिकेशन जारी किया था। खास बात यह है कि भर्ती में 10 फीसदी सीटें पूर्व सैनिकों और 15 फीसदी सीटें महिलाओं के लिए आरक्षित रहेंगी। बता दें कि सामान्य और ओबीसी वर्ग के लिए पाँच सौ रुपये आवेदन शुल्क होगा। एससी एसटी महिला, भूतपूर्व सैनिक, ईबीएस वर्ग के लिए वर्ग के उम्मीदवारों को ढाई सौ रुपये शुल्क देना होगा।